तो नमस्कार तो आज के दिन ऐसे स्टॉक की बात करने जा रहे हैं जो लगातार ऑल टाइम से भी गिरावट में देखने को मिल जाता है, जो फाइव वर्ष में भी गिरावट में देखने को मिल जाता है। तो इसके बारे में हम बातचीत करेंगे। तो डायरेक्ट वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, जो लोग चैनल से नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। दोस्तों इसकी करंट प्राइस की बात करें तो आपको पता है अभी इसकी करंट प्राइस चार रुपये देखने को मिल जाती है और कल के दिन में मतलब इतना अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला है, करीबन डेढ़ परसेंट का अपर सर्किट भी देखने को मिला है। क्या स्टॉक में मतलब अब अपर सर्किट लगेगा आज के दिन, क्या हो सकता है कितना लो जाने को देखने को मिलेगा, नए इन्वेस्टर क्या अभी इसके अंदर सोच रहे हैं, तो आपके दिल के अंदर ये भी चल रहा होगा कि इसको बाय करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए या एग्जिट कर लेना चाहिए, तो सभी बताएंगे। तो होल्ड तो आपको करना ही करना है, ठीक है। तो आपको पता है इसकी कंपनी का मार्केट कैप की पहले बात कर ले, 214 करोड़ का मार्केट कैप है और एक साल के अंदर हाई भी दिया था करीबन जो आठ रुपये पिचासी नौ रुपये का आसपास, ठीक है। एक तीन रुपये बीस पैसा इसके अंदर लॉस भी लो देखने को मिल जाता है करीबन। तो दोस्तों इसके बारे में हम बात करते हैं तो करीबन इसका जो लो था तीन रुपये पचानवे पैसे के आसपास, वो लो लो अभी हट चुका है, ठीक है। तो करीबन वो लो था जो अभी का था। स्टॉक बहुत कम प्राइस के अंदर देखने को मिल रहा है, शायद ही इतना आपको मिले, ठीक है। तो आने वाले लॉन्ग टाइम के लिए आप लेके इसको चल सकते हो। जिनके पास ये क्वांटिटियाँ हैं ratan power India की, तो आप लोग इसको एग्जिट मत करो, होल्ड करो। इसको एग्जिट करने की गलती मत करना दोस्तों, क्योंकि आपको पता है अभी फ्यूचर में इसने कोई रिटर्न देखने को नहीं दिखाया है, ठीक है। करीबन पाँच दिन की बात करें ना के बराबर रिटर्न है, ना रिटर्न है, ना नेगेटिव रिटर्न है। मंथली की बात करें तो लगभग डेढ़ परसेंट, यही मतलब एक मंथ से स्टॉक में मतलब कल के दिन की जो तेज़ी देखने को मिली वही इसके अंदर देखने को मिलती है। करीबन छः मंथ की भी बात करें तो स्टॉक लगभग छब्बीस परसेंट के गिरावट में देखने को मिल जाता है, जो लगातार एक डाउन में देखने को मिल जाता है। और लास्ट के मोमेंटम में देख पा रहे होंगे स्टॉक अभी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो करीबन एक साल की बात करें जो पुराने इन्वेस्टर थे तो उनको अभी एक साल के अंदर भी, भी लगभग बारह परसेंट का लॉस देखने को मिल जाता है। करीबन पाँच साल की भी दोस्तों बात करें तो लगभग बत्तीस परसेंट का लॉस देखने को मिल जाता है। और मैक्सिमम की बात करें तो लगभग आपको पता है स्टॉक में नब्बे परसेंट गिरावट देखने को मिल जाती है, यानी स्टॉक पैंतीस साढ़े पैंतीस रुपये के अंदर देखने को मिल जाता है। इसकी अभी वैल्यू की बात करूँ तो लगभग चल जब स्टार्ट किया था करीबन ये स्टॉक चालीस रुपये से स्टार्टिंग दिया था, उसके बाद में एक देखने को पा रहे होंगे लगातार स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिलती है। अभी नए इन्वेस्टरों के लिए तो ख़ास तौर से अच्छा मौका है, इससे अच्छा मौका आपके पास ज़िंदगी में कभी नहीं आने वाला। और फ्यूचर में स्टॉक रिटर्न देना ही देना है, ये तो तय है, ठीक है। तो आप लोग इसे पहले ही समझ जाओ। और वैसे कल के दिन की बात क्या मोमेंट रहता है और कितना आ जाता है, क्या इसके अंदर अपर सर्किट देखने को मिला था, करीबन आपको पता है चार रुपये पाँच पैसे आ ही गया था लगभग एक टाइम तो लगभग चार परसेंट से भी ज़्यादा अपर सर्किट देखने को मिल गया था। उसके बाद लास्ट टाइम मोमेंटम के अंदर आपको पता है स्टॉक के अंदर थोड़ा लो भी देखने को मिल गया था, ठीक है। अभी हम बात करते हैं फाइनेंस रिजल्ट की, ठीक है। तो आपको पता है जून दो हज़ार तक इसके अंदर ऐड कर दिया गया। जो इसका फाइनेंस रिजल्ट है जो क्वार्टर टू क्वार्टर, तो ये भी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। जो करीबन आपको पता है नेट इनकम भी तीन सौ तिरासी करोड़ के आसपास नेट इनकम है, बारह बारह परसेंट के आसपास, बावन परसेंट के आसपास ग्रोथ किया है। और नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें इक्यावन परसेंट है। ऑपरेटर की इनकम भी लगभग छः परसेंट के आसपास देखने को मिल जाती है। कॉस्ट रेवेन्यू अभी भी सात परसेंट के आसपास लॉस के अंदर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इसके बारे में डेफिनेटली आप लोग सोच सकते हो, थोड़ा एनालाइज करिए। तो बाकी वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, जो लोग चैनल से नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।